नमस्कार, KhabrDopehar में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ लोकेश जगवानी। संसद में देश का आम बजट पेश हो चुका है। वित्त मंत्री NirmalaSitharaman अपना बजट भाषण समाप्त कर चुकी है। बजट में आम करदाता के टैक्स स्लैब में किसी तरह का कोई बदलाव नहीं किया गया, जबकि 75 वर्ष से ऊपर के वरिष्ठ नागरिकों को राहत दी गई है। उन्हें अब टैक्स भरने की आवश्यकता नहीं होगी। और इसी बीच उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इस बजट पर क्या कुछ कह रहे हैं, सीधी तस्वीरें।
मैं सबसे पहले इसका स्वागत करता हूं। कोरोना कालखंड में जब दुनिया की तमाम अर्थव्यवस्थाएं पूरी तरह प्रभावित हुई हैं, उन स्थितियों में भारत के 135 करोड़ जनता की अपेक्षाओं और आकांक्षाओं को ध्यान में रख करके एक विकासोन्मुख और व्यावहारिक बजट प्रस्तुत करने के लिए मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी का और माननीय वित्त मंत्री जी का हृदय से अभिनंदन करता हूं। वास्तव में बजट सर्वसमावेशी, सर्वकल्याणकारी और समाज के प्रत्येक तबके के हितों को संवर्धन करने वाला बजट है। इस बजट में किसानों के लिए, नौजवानों के लिए, महिलाओं के लिए, गरीबों के लिए और समाज के प्रत्येक तबके के लिए जहां बहुत कुछ प्रावधान किया गया है, वहीं साथ ही साथ बजट देश के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए भी, चाहे वह राजमार्गों की क्षमता को विस्तार देने का हो, रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर को एक नई गति देने का हो, ऊर्जा क्षेत्र में व्यापक परिवर्तन लाने की दिशा में किए जा रहे नए प्रयासों की ओर पूरे देश का ध्यान आकर्षित करता हो, इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी ध्यान देने का जो प्रयास हुआ है और स्वास्थ्य के क्षेत्र में तो आमूलचूल परिवर्तन करने के लिए राष्ट्रीय रोग नियंत्रण की दृष्टि से जिस प्रकार की कार्य योजना बनाई गई है, यह सभी अभिनंदनीय है। जल जीवन मिशन अब तक ग्रामीण क्षेत्र के लिए था, शहरी क्षेत्र को भी इसके साथ शामिल करना और जल जीवन मिशन को शहरी क्षेत्र के साथ जोड़ने के साथ ही शहरी क्षेत्र में और भी तमाम प्रावधान जो किए जा रहे हैं, ये सभी स्वागत योग्य हैं। खासतौर पर जो शहरी स्वच्छ भारत मिशन है, इसका पार्ट टू जारी होना। हम सब जानते हैं कि एग्रीकल्चर के बाद देश के अंदर सर्वाधिक रोजगार प्रदान करने वाला क्षेत्र टेक्सटाइल का है। देश के अंदर सात मेगा टेक्सटाइल पार्क की घोषणा, ये स्वागत योग्य है। ऊर्जा क्षेत्र में हाइड्रोजन एनर्जी मिशन की घोषणा, ये ऊर्जा क्षेत्र में आमूलचूल परिवर्तन का कारण बनेगा। और यही नहीं बल्कि अगर हम किसानों की बात करते हैं तो ये सर्वविदित है कि लागत का डेढ़ गुना दाम प्रधानमंत्री मोदी जी ने देश के किसानों को दिया। एक हजार अतिरिक्त मंडियों को ई नाम के साथ जोड़ने की जो कार्रवाई हुई है, कार्रवाई की घोषणा हुई है, ये वास्तव में किसानों को लागत का डेढ़ गुना दाम देने की गारंटी का एक माध्यम बनेगा और एक बहुत महत्वपूर्ण और बहुत ही व्यावहारिक बजट आज प्रस्तुत किया गया है। एमएसएमई सेक्टर जो निवेश का ग्रोथ इंजन माना जाता है, इसके लिए विशेष प्रोत्साहन देना। और आज हमने पहली बार देखा है कि पेपरलेस बजट ही नहीं आया, बल्कि अब इस बजट में पेपरलेस बजट ने भारत के इतिहास का पहले पेपरलेस बजट ने डिजिटल जनगणना की भी घोषणा की है। यानी सारी चीजें अब डिजिटल फॉर्म में आ रही हैं, ये सुविधाजनक भी होगी और व्यवहारिक भी होती हुई दिखाई देंगी। इसमें किसी भी प्रकार की कोई धांधली की कोई गुंजाइश भी नहीं होगी और सही तथ्य और सही आंकड़े देश के सामने आते हुए दिखाई देंगे। मैं एक कोरोना कालखंड में एक विकासोन्मुख और व्यवहारिक बजट के लिए, जिसमें समाज के प्रत्येक तबके का ध्यान रखा गया है, आदरणीय प्रधानमंत्री जी का हृदय से आभार व्यक्त करता हूं। माननीय वित्त मंत्री जी को इस बजट के लिए हृदय से बधाई देता हूं और विश्वास व्यक्त करता हूं कि यह बजट, यह बजट नए भारत की नई अर्थनीति के अनुरूप आम जन की आशा और आकांक्षाओं का प्रतिनिधित्व करता हुआ दिखाई देगा। भारत को दुनिया की एक आर्थिक ताकत के रूप में प्रस्तुत करने का एक माध्यम बनेगा। बजट में 100 सैनिक स्कूलों को राज्य सरकारों के साथ या पीपी मॉडल के साथ बनाने की घोषणा अत्यंत स्वागत योग्य है। इसके साथ ही शिक्षा के क्षेत्र में भी व्यापक परिवर्तन करने, अनुसूचित जाति के बच्चों के लिए स्कॉलरशिप की जो घोषणा हुई है, यह अत्यंत लाभकारी सिद्ध होगी। वरिष्ठ नागरिकों की जो अपेक्षाएं थी, कोरोना कालखंड में भी सरकार ने उनका ध्यान रखा और अब 75 वर्ष से अधिक आयु के जो भी वरिष्ठ नागरिक हैं उनकी पेंशन की आय में टैक्स से छूट देने की घोषणा भी स्वागत योग्य है। अनुसूचित जनजाति के बच्चों के लिए एकलव्य आवासीय विद्यालयों की अतिरिक्त घोषणा अत्यंत सराहनीय पहल है। और अगर मैं कहूं तो ये बजट सर्वसमावेशी, सर्वकल्याणकारी और आत्मनिर्भर भारत की मंशा से देश के गांव का, गरीब का, किसान का, नौजवान का, महिलाओं का और समाज के प्रत्येक तबके के लिए कल्याणकारी होगा। सबका साथ, सबका विकास और सबके विश्वास पर यह बजट खरा उतरेगा।
खबरों में आगे बढ़ते हैं। वित्त मंत्री NirmalaSitharaman ने कहा कि देश में 15,000 आदर्श स्कूल बनाए जाएंगे। इसके लिए उच्च शिक्षा आयोग का गठन किया जाएगा। आदिवासी इलाकों में 750 एकलव्य स्कूल बनेंगे। इससे आदिवासी छात्रों को बड़ी मदद मिल सकेगी। तो साथ ही देश में 100 सैनिक स्कूल बनाए जाएंगे। लेह में केंद्रीय यूनिवर्सिटी बनाए जाने का ऐलान किया गया है। वित्त मंत्री ने बताया कि अनुसूचित जाति के 4 करोड़ विद्यार्थियों के लिए 35,000 करोड़ रुपए का ऐलान किया गया। इसी क्षेत्र में संयुक्त अरब अमीरात के साथ मिलकर स्किल ट्रेनिंग पर काम किया जा रहा है, जिससे लोगों को काम मिल सके। और इसी में भारत और जापान मिलकर एक प्रोजेक्ट को चला रहे हैं। मोदी सरकार के आम बजट में देश के चुनावी राज्यों पर विशेष कृपा दृष्टि नजर आई। केंद्रीय वित्त मंत्री NirmalaSitharaman ने आम बजट में इस साल 3500 किलोमीटर के नए राष्ट्रीय राजमार्ग बनाए जाने का लक्ष्य रखा है और तमिलनाडु से लेकर केरल, असम और पश्चिम बंगाल को विकास की सौगात से नवाजा है। टेक्सटाइल पार्क से लेकर हाईवे और इकोनॉमिक कॉरिडोर के ऐलान को तमिलनाडु के राजनीतिक समीकरण साधने की कोशिश के तौर पर देखा जा रहा है और पश्चिम बंगाल के हाईवे का कायाकल्प करने का ऐलान किया गया। NirmalaSitharaman ने अपने बजट भाषण में बताया कि केरल में 1100 किलोमीटर लंबा नेशनल हाईवे बनाया जाएगा, जिस पर 65,000 करोड़ रुपए खर्च होंगे और इसी के साथ मुंबई कन्याकुमारी इकोनॉमिक कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा। तो वहीं NirmalaSitharaman ने पश्चिम बंगाल को खास सौगात से नवाजा। कोलकाता सिलीगुड़ी के लिए नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट का ऐलान किया गया। सोमवार को देश का आम बजट पेश किया गया। वित्त मंत्री NirmalaSitharaman ने बजट भाषण में बोलते हुए कहा, कोरोना के बाद राजनीतिक सामाजिक रिश्तों में बदलाव हुआ है और पीएमजीकेवाई के जरिए 12 करोड़ लोगों को मदद मिली है। तो साथ ही उन्होंने कहा कि देश में कोरोना की मृत्यु दर सबसे कम हुई। उन्होंने कहा, अर्थव्यवस्था में सुधार के संकेत मिले हैं। तो साथ ही वित्त मंत्री ने पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना शुरू करने की बात कही और इसके साथ 17 नए इमरजेंसी सेंटर खोलने के साथ साथ 7 mega investment textile park launch करने का ऐलान किया। वहीं आखिरकार 10 महीने के बाद मुंबई के लोकल ट्रेन आम जनता के लिए खुल गई। 1 फरवरी से शुरू हुई इस लोकल ट्रेन के बाद स्टेशन पर खोई हुई रौनक जो है वो वापस लौटती नजर आ रही है। काफी दिनों से आम जनता को लोकल ट्रेन में यात्रा की अनुमति का इंतजार था, जो अब पूरा हो चुका है और इसको लेकर हमारे संवाददाता ने लोगों से खास बातचीत की।
मुंबई की लाइफलाइन कहे जाने वाली मुंबई लोकल को आज यानी 1 फरवरी से सुचारू रूप से खोल दिया गया है। ऐसे में इस समय बोरीवली रेलवे स्टेशन पे हम मौजूद हैं। आप देख पा रहे हैं कि किस तरह से लोग जो है अब ट्रेन का सफर करने के लिए अपने घरों से निकल पड़े हैं, लेकिन जिस तरह से भीड़ की उम्मीद थी वो भीड़ अब दिखाई नहीं दे रही है। इसका साफ तौर पर ये माना जा रहा है कि लोग जो है अब कहीं न कहीं जिस तरह से रेगुलर बेसिस पे जाया करते थे वो जा रहे हैं, लेकिन भीड़ को नियंत्रण करने के लिए हर रेलवे स्टेशन पर यानी कि बोरीवली रेलवे स्टेशन पे जो है चेक पॉइंट लगा दिया गया है। चेक पॉइंट पर सबके जो है टिकट्स चेक किए जा रहे हैं, अवैध अवैध की जानकारी ली जा रही है। लगातार टीटी हो या रेलवे के कर्मचारी हो या फिर जीआरपी हो, लगातार अपने अपने चेक पॉइंट पर जो चेक करती हुई नजर आ रही है। ऐसे में देख पा रहे हैं कि किस तरह से भीड़ को नियंत्रण करने के लिए तमाम जो चीज़ें थी वो कहीं ना कहीं की जा रही है। लेकिन इस बीच ये भी बातें सामने आ रही है कि आम पब्लिक जब सुबह के वक्त निकलेगी तो उनके लिए किस तरह का बंदोबस्त रहेगा, भीड़ को नियंत्रण करने के लिए किस तरह के जो बंदोबस्त लगाए गए हैं, इस पूरी जानकारी देने के लिए हमारे साथ जीआरपी अधिकारी हैं और वो जानकारी देंगे कि किस तरह से चीज़ें कंट्रोल की जाए। सर,
यहाँ बोरीवली पुलिस स्टेशन रेलवे के अंदर जो क्राउड है वो एवरेज के बराबर है। लोग अपने को जो आ, सूचना दी हुई है अपना रेलवे प्रशासन महाराष्ट्र गवर्नमेंट से, वो सब उनका पालन कर रहे हैं। सोशल डिस्टेंस मेंटेन करके जो टाइमिंग दिया है वो टाइमिंग में लोग आ रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इधर।
सर भीड़ को नियंत्रण के लिए आपके यहाँ किस तरह का चेक पॉइंट लगाया गया, किन किन चेक पॉइंट का ध्यान रखा जा रहा है?
बोरीवली रेलवे स्टेशन के अंतर्गत टोटल 19 गेट आते हैं। वो 19 गेट में से हम लोग 7 गेट खोले हुए हैं। लोगों को भीड़ के ध्यान में रखे हुए हमने 7 गेट खोले हुए हैं और लोग सफिशेंट से लोग जा रहे हैं, सब लोग कोऑपरेट कर रहे हैं और नियमों का पालन कर रहे हैं।
जाहिर तौर पर आप देख पा रहे हैं कि भीड़ को नियंत्रण करने के लिए जीआरपी ने किस तरह से बंदोबस्त लगाया, लेकिन सबसे अहम बात यह है कि जिस तरह से रेलवे प्रशासन और राज्य सरकार ने ये रेलवे के लिए सुबह की जो टाइम दिया है कि अर्ली मॉर्निंग जो सात बजे सात बजे जो चलेगी उसको जो है सुबह से लेकर सात बजे तक, उसके बाद सात बजे के बाद आम मुंबईकरों के लिए बंद कर दी जाएगी।
ये लाइन में लोग जा रहे हैं इधर दिखा।
फिर सुबह जो है बारह बजे से लेकर चार बजे के बीच जो है आम मुंबई कर सफर कर पाएंगे। उसके बाद देर रात नौ बजे के बाद जो है मुंबई कर सफर कर पाएंगे। ये कहीं ना कहीं एक सवाल खड़ा हो रहा था कि आम जो मुंबई कर है उनके लिए सुचारू रूप से मुंबई की लोकल कब चालू की जाएगी। लेकिन जिस तरह से देखा जा रहा है कि हर रेलवे स्टेशन पे लगभग लगभग नॉर्मल भीड़ है, क्योंकि जो कंट्रोलिंग व्यवस्था वो कहीं ना कहीं सुचारू रूप से कर दी गई है। यही वजह है कि मुंबई की बोरीवली रेलवे स्टेशन पे जो भीड़ देखने की उम्मीद जताई जा रही थी वो बेहद कम है। कैमरा पर्सन गुजर के मैं प्रकाश सोनी, Anb News.
KhabrDopehar में खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। हम यहां पर रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं, आपकी सेहत नहीं बनती, भूख कम लगती है, वजन नहीं बढ़ता? दरअसल मेन बात खाना पीना खाना नहीं है, मेन बात है खाया पिया लगना। और अगर खाया पिया लगेगा ही नहीं तो सेहत बनेगी कैसे? इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयुर्वेदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंत्र को, आपके लीवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है, ताकि आप जो भी खाएं उसका पूरे का पूरा निचोड़ आपके शरीर को लगे, आपकी भूख बढ़े, खाया पिया सही से लगे, नया खून बने, हड्डियों में जान आए, वजन बढ़े, ताकत बढ़े, चेहरे पर नूर आए और आप मोटे तगड़े खूबसूरत पर्सनैलिटी के मालिक बन जाएं। यह दवा पूरी तरह से आयुर्वेदिक होती है। इसका शरीर पर कोई भी साइड इफेक्ट, कोई भी नुकसान या दुष्प्रभाव नहीं होता। लड़के लड़कियां दोनों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और पहले पंद्रह दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस हो जाएगा। सिर्फ 650 रुपए की पूरे एक महीने की दवा होती है और आप इसे घर बैठे zero double one four five four five four five four five पर फोन करके दवा मंगवा सकते हैं।
ब्रेक के बाद KhabrDopehar में एक बार फिर से आपका स्वागत है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah के बेटे और भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के सचिव जय शाह को लेकर BJP पर निशाना साधा है। दरअसल राहुल गांधी ने जय शाह को एशियाई क्रिकेट परिषद का अध्यक्ष चुने जाने पर तंज कसा। राहुल गांधी ने कहा, जय शाह का एसीसी का मुखिया चुना जाना BJP की योग्यता शैली पर सवालिया निशान लगाता है। उन्होंने इसको BJP का मेरिटोक्रेसी स्टाइल बताया। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा के दौरे पर प्रोटोकॉल का पालन नहीं करना तहसीलदार को भारी पड़ गया। गृह मंत्री ने मंच से उनको निलंबित करने का आदेश सुना दिया। दरअसल गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा रविवार को एक दिवसीय दौरे पर दतिया पहुंचे थे। यहां बड़ौनी में आपको बता दें, पर्ची वितरण कार्यक्रम में जब वो जनता को संबोधित कर रहे थे और इसी दौरान कुछ लोगों ने उनसे पर्ची वितरण में लापरवाही की शिकायत की, तो ग्रामीणों से बात करने के बाद गृह मंत्री ने मंच पर बैठे-बैठे चार बार पुकारा कि तहसीलदार कहां हैं, लेकिन जब काफी देर तक तहसीलदार नहीं आए तो गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने मंच से ही बोल दिया कि मैं तहसीलदार के निलंबन की घोषणा करता हूं। गृह मंत्री के इतना बोलते ही वहां मौजूद लोग तालियां बजाने लगे। कार्यक्रम के बाद सरकार की ओर से जारी बयान में बताया गया कि पात्रता पर्ची वितरण कार्यक्रम में नायब तहसीलदार सुनील वर्मा के अनुपस्थित रहने पर गृह मंत्री ने उन्हें तत्काल प्रभाव से निलंबित करने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि जन कल्याणकारी योजनाओं के क्रियान्वयन में किसी भी तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अधिकारी कोई भी हो, किसी भी पद पर हो, जनहित में समझौता किए बिना सख्त कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें, गणतंत्र दिवस के मौके पर शासकीय झंडा वंदन कार्यक्रम के लिए पीडब्ल्यूडी मंत्री गोपाल भार्गव के सागर पहुंचने पर प्रोटोकॉल के तहत जिन अफसरों की ड्यूटी सर्किल हाउस में लगाई गई, उन पर मंत्री की अगवानी के दौरान गैर हाजिर होने पर निलंबन की कार्रवाई की जा चुकी है। बिहार की सियासत में उथल-पुथल लगातार जारी है। नीतीश कुमार जहां बहुजन समाज पार्टी के इकलौते विधायक को अपनी पार्टी जनता दल यूनाइटेड में शामिल करा चुके हैं, तो वहीं अब राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के भी जेडीयू में विलय की चर्चा ने जोर पकड़ लिया है। आरएलएसपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व केंद्रीय मंत्री उपेंद्र कुशवाहा ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आवास पर पहुंचकर उनसे मुलाकात की। सीएम नीतीश से उपेंद्र कुशवाहा की यह मुलाकात करीब 40 मिनट तक चली। जानकारी के मुताबिक नीतीश कुमार और उपेंद्र कुशवाहा की मुलाकात के दौरान आरएलएसपी और जेडीयू के विलय को लेकर चर्चा की गई। दोनों नेताओं की मुलाकात के दौरान जेडीयू के प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण सिंह मौजूद रहे। सपा प्रवक्ता सुनील यादव ने बंगाल चुनाव को लेकर कहा कि BJP अगर नेताओं को खरीद रही है तो इसका मतलब यह नहीं कि जनता भी बिक जाएगी। आने वाले समय में जनता BJP को सबक सिखाएगी। और उन्होंने क्या कुछ कहा, आपको सुनाते हैं।
लोकतंत्र में बहुत घमंड नहीं करना चाहिए। हाँ, ये सच है कि भारतीय जनता पार्टी का जो चरित्र है, जो उनका काम रहा, जो उनकी नीति है, वो भारत के संविधान पे उनको भरोसा नहीं। दूसरे दलों के नेताओं को डरा के, तोड़ के, खरीद के आप क्या साबित करना चाहते हैं? आप अगर किसी दल के नेताओं को खरीद के अपने दल में ला रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है नेता बिक गया है तो जनता बिक जाएगी। बंगाल की जनता मुझे लगता है कि सबक सिखाएगी भारत।
वहीं कांग्रेस नेता पीएल पुनिया ने कृषि कानून को लेकर कहा कि कृषि कानून किसानों के हित में नहीं, इससे मंडियों का सिस्टम खत्म हो जाएगा। और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि सरकार को कृषि कानून वापस लेना चाहिए। और उन्होंने क्या कुछ कहा, आपको सुनाते हैं।
हमेशा रहती और जो मंडी सिस्टम है उसमें भी सुधार की आवश्यकता है। और जब वो कृषि मंत्री थे तो वो इनके सुधार की चर्चा करते थे, लेकिन जो वर्तमान जो तीन कानून बनाए हैं उसमें तो मंडी सिस्टम को बर्बाद कर रहे हैं, ख़त्म करने की जो है। तो ये दोनों चीज़ें अलग हैं। तो कृषि मंत्री जी भ्रमित करने का प्रयास ना करें। जो शरद पवार जी ने जो बात कही है वो बिल्कुल सही है और किसी भी सूरत में जो वर्तमान जो तीनों कानून है उसको लागू करना ना देश हित में है ना किसानों के हित में है।
केंद्र सरकार के नए कृषि कानून के विरोध में किसान दो महीने से ज्यादा समय से दिल्ली के बॉर्डर पर डटे हुए हैं। और इस बीच मेघालय के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने कहा कि उन्होंने केंद्र सरकार को किसानों का अपमान नहीं करने और उन्हें वापस जाने के लिए मजबूर नहीं करने की सलाह दी है। उन्होंने कहा कि सरकार को इस संकट को हल करने के लिए किसानों से बात करनी चाहिए। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जाट नेता रहे मलिक ने कहा कि इस सप्ताह की शुरुआत में यूपी पुलिस की ओर से आंदोलनकारी किसानों को गाजियाबाद से बाहर निकालने के प्रयास से स्थिति और खराब हो गई। मलिक ने कहा, मैं संवैधानिक पद पर बैठा व्यक्ति हूं, मुझे इस तरह की कोई टिप्पणी नहीं करनी चाहिए, लेकिन ये किसानों का मुद्दा है और मैं चुप नहीं रह सकता। मैंने पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से इस मुद्दे को बातचीत के जरिए तुरंत हल करने का अनुरोध किया है। अगली खबर मध्य प्रदेश के उज्जैन से, जहां पर त्रिवेणी संग्रहालय में नित्य निवेदम पारमार्थिक न्यास उज्जैन की तरफ से आयोजित कार्यक्रम में कोरोना योद्धाओं का सम्मान किया गया, जिसमें शहर की उन हस्तियों को सम्मानित किया गया जिन्होंने लॉकडाउन के दौरान काम किया और आम लोगों तक मदद पहुंचाई। लेकिन कार्यक्रम को देखकर कहीं नहीं लगा कि अभी कोरोना काल है। कोरोना सम्मान में आए आम लोग और मंत्री विधायक सहित अन्य सभी लोग बिना मास्क के कार्यक्रम में ऐसे शामिल हुए जैसे कोविड 19 खत्म हो गया हो। ऊपर से जब इस मामले में मंत्री उषा ठाकुर से पूछा गया क्या कोविड 19 खत्म हो गया, तो मीडिया के सवालों का जवाब देते हुए पर्यटन मंत्री उषा ठाकुर ने अपना ही अजीब कोरोना ज्ञान बता दिया जो किसी के गले नहीं उतरा। मंत्री उषा ठाकुर ने कहा कि रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ी है, लोग मेडिटेशन कर रहे हैं, इसीलिए मास्क नहीं पहनते।
कोरोना योद्धाओं का सम्मान रखा था संस्था नैवेद्यम ने, नित्य नैवेद्यम ने, उसी के पावन कार्यक्रम में आना हुआ।
मैम, जिस तरीके से आज कोरोना योद्धाओं का सम्मान था, पर देखने में आया कि मंच से लेके जितने भी लोग बैठे थे, अधिकतर लोग बिना मास्क के बैठे थे। क्या कोरोना चले गया क्या?
कोरोना गया तो नहीं है, पर जो वैदिक जीवन पद्धति के आधार पे जी रहे हैं उनको भीतर से भरोसा हो गया कि हम प्राणायाम, मेडिटेशन और यदि सुबह शाम हम अग्निहोत्र कर रहे हैं, नित्य कंठस्थ प्रार्थनाएं कर रहे हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ा रहे हैं, तो फिर हमें उससे बहुत भयभीत होने की आवश्यकता नहीं।
महाकाल मंदिर को लेके भी जो काम चल रहा है, इसको लेके भी आपने देखा।
महापा महाकाल में जो काम चल रहे हैं उसका निरीक्षण मैंने एक दिन किया है। अभी यहाँ और विद्वत जनों की समिति और समाज का संगठन भी उसको देखेगा कि वहाँ क्या।
फरवरी के पहले दिन भी ठंड का प्रकोप लगातार जारी है, तो वहीं मौसम विभाग के अनुसार बर्फीली हवाओं से ठंड में बढ़ोतरी होने के आसार हैं। इस दौरान अधिकतम और न्यूनतम तापमान में भारी गिरावट होने की संभावना जताई जा रही है। तो वहीं लखनऊ के अलावा पूर्वी और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लगभग सभी जिलों में शीतलहर की संभावना है। मौसम विभाग ने बताया कि पहाड़ी क्षेत्रों में बर्फबारी के चलते उत्तरी पूर्वी हवाएं मैदानी क्षेत्रों का रुख लगातार कर रही है और इस वजह से ठंड बढ़ रही है। लखनऊ समेत प्रदेश भर में बर्फीली हवाओं के चलते कड़ाके की ठंड रहेगी। हालांकि सुबह हल्के कोहरे के बाद दिन में मौसम साफ रहेगा। हरियाणा के अंबाला में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर प्रदेश के गृह मंत्री अनिल विज का हालचाल पूछने उनके निवास पर पहुंचे। विज बीते दो माह से कोविड 19 से ग्रसित होने के कारण अस्वस्थ हैं। विज के निवास पर मनोहर लाल खट्टर ने पत्रकारों से भी बात की और Kisan Andolan पर अपनी प्रतिक्रिया दी। प्रदेश के गृह मंत्री अनिल विज बीते दो माह से कोरोना के कारण अस्वस्थ हैं, जिसके कारण पहले उन्हें रोहतक पीजीआई और फिर गुरुग्राम की मेदांता में दाखिल करवाया गया, जिसके बाद विज अपने निवास पर ही स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं। विज से मिलने आज प्रदेश के मुखिया मनोहर लाल खट्टर उनके निवास स्थान पर पहुंचे और उनका कुशलक्षेम जाना। और इस दौरान कांग्रेस की वरिष्ठ नेत्री नीलम शर्मा ने कांग्रेस छोड़ भाजपा का दामन थामा है। आज मुख्यमंत्री ने उनका स्वागत किया। मुख्यमंत्री मनोहर लाल से जब हरियाणा के किसानों पर कार्रवाई को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने एक बार फिर से किसानों द्वारा चलाए गए आंदोलन को अनावश्यक बता डाला और कहा कि फिर भी लोकतंत्र में सभी को अपनी बात करने की आजादी है। और इसी के साथ ही खबर दोपहर में आज के लिए बस इतना ही। तमाम अहम खबरों के लिए लगातार आप जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए ANB News.
क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं, आपकी सेहत नहीं बनती? भूख कम लगती है, वजन नहीं बढ़ता।
दरअसल मेन बात खाना पीना खाना नहीं है, मेन बात है खाया पिया लगना। और अगर खाया पिया लगेगा ही नहीं तो सेहत बनेगी कैसे? इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयुर्वेदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंत्र को, आपके लीवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है, ताकि आप जो भी खाएं उसका पूरे का पूरा निचोड़ आपके शरीर को लगे, आपकी भूख बढ़े, खाया पिया सही से लगे, नया खून बने, हड्डियों में जान आए, वजन बढ़े, ताकत बढ़े, चेहरे पर नूर आए और आप मोटे तगड़े खूबसूरत पर्सनैलिटी के मालिक बन जाएं। यह दवा पूरी तरह से आयुर्वेदिक होती है। इसका शरीर पर कोई भी साइड इफेक्ट, कोई भी नुकसान या दुष्प्रभाव नहीं होता। लड़के लड़कियां दोनों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और पहले पंद्रह दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस हो जाएगा। सिर्फ 650 रुपए की पूरे एक महीने की दवा होती है और आप इसे घर बैठे zero double one four five four five four five four five पर फोन करके दवा मंगवा सकते हैं।